बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamu alaikum, welcome back to my channel. Aaj ki video में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि Baggy abaya किस तरीके से बनाते हैं और बाद में आपको बताऊंगी कि इस Baggy abaya को अगर आपको सिंपल Abaya में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आ, मेरे पास कमेंट आया है कि आप इस तरीके से बताइए कि Baggy abaya को हम किस तरीके से सिंपल Abaya बना सकते हैं। तो बड़े Abaya को हम जो है इसमें कटिंग करके नहीं बताएंगे, बल्कि पहले मैं आपको छोटा Abaya बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले हमें जो है यहाँ पे Abaya की लेंथ ले लेनी है, तो मैं यहाँ पे डॉल पे आपको सिखा रही हूँ। उसके बाद में हमें यहाँ पे जो है शोल्डर से लेके स्लीव्स तक का लेंथ लेना पड़ता है इसके अंदर। तो इसका हाथ क्योंकि बिल्कुल सीधा नहीं हो रहा है तो हम यहाँ से ही इसका जो है मेजरमेंट ले लेंगे। अगर आपको अपना मेजरमेंट करना है तो आपको दोनों हाथ सीधा रख के उसके बाद ही उसका नाप लेना होगा। तो इस Abaya को बनाने के लिए ज़्यादातर जो है वो साठ के पन्ने का फैब्रिक यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल फोर्टी टू या फोर्टी फोर वाले जो विथ का फैब्रिक आता है उससे भी आप बना सकते हैं, लेकिन आपको स्लीव्स में यहाँ पर जोड़ लगाना पड़ेगा। तो बस सिंपल आपको फैब्रिक को इस तरीके से खोल के रख लेना है। जब हम Baggy abaya को बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आसान इस Abaya को बनाना, बस आपको इस तरीके से फोल्ड करना है और इसमें हमें जो है फैब्रिक को चौड़ाई की तरफ से ही फोल्ड करना है, यानी अगर आप ज़्यादा विथ का फैब्रिक ले रहे हैं तो आप विथ के हिसाब से इसे फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास कम विथ है तो भी आप जो है Abaya बना सकते हैं, बस आपको आगे की तरफ जॉइंट लगाना होगा। तो मैंने फैब्रिक को देखिए फोर फोल्ड कर दिया इस तरीके से। इसके बाद में हमें जो इसके अंदर मेजरमेंट लगा देना है, तो आपको नेक अपने हिसाब से ही रखना है। तो नेक की जितनी भी विथ है, जैसे तीन इंच है तो आप तीन इंच ही रखिए। उसके बाद में आपको जो है वो शोल्डर यहाँ पे मार्क करना है। तो स्लीव्स के लिए हम यहाँ पे पूरी लंबाई आगे की तरफ से बाद में कर लेंगे। तो नॉर्मली जैसे हम Abaya की कटिंग के लिए मेजरमेंट करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से हमें वही नाप इसमें लगाना है, बल्कि आप अपने जो फिटिंग का नाप है उसमें बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे। Abaya में एक से दो इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं। अगर आपका शोल्डर सात या साढ़े सात है तो आपको इसके अंदर साढ़े आठ से नौ इंच तक लेना होगा। उसके बाद में आपको कमर तक का निशान लगा लेना है और कमर की जो फिटिंग है उसमें भी आपको एक से डेढ़ इंच तक ऐड करना है। इतना करने के बाद में जो नीचे वाला हिस्सा है वो आप चाहे तो इस तरीके से क्रॉस करके घेरा बना लें या फिर स्ट्रेट भी इसे रख सकते हैं और यहाँ पे कमर की मार्किंग कर लें। बस इसके अंदर हमें जो है आर्म होल की गोलाई बिल्कुल नहीं देनी है। और स्लीव्स के लिए हम यहाँ पे क्रॉस में निशान लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए क्रॉस कर दिया है। आगे हमारा जो है कपड़ा यहाँ पे कम पड़ रहा है तो हम आगे जॉइंट लगाएंगे। उसके बाद में यहीं से हमें शेप दे देना है स्लीव्स के लिए। अगर आपको कमर के पास से नहीं रखना है, Baggy आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो आपको कमर के पास से नीचे तीन इंच तक नीचे जाना है, हिप से थोड़ा ऊपर, और फिर आपको यहाँ से शेप देना है। नीचे हम राउंड शेप दे देंगे और बस इतनी ही मार्किंग इसमें करनी है। और नेक जो है इसके अंदर आप जो है फ्रंट का बनाने के बाद में बैक आप स्ट्रेट भी रख सकते हैं और आप चाहें तो बैक का भी नेक इसके अंदर बना सकते हैं। नेक आप अपने हिसाब से ही बनाएंगे। इतना करने के बाद में हम Abaya की कटिंग करेंगे। तो Baggy abaya में शोल्डर के साथ में स्लीव्स की भी लेंथ एक साथ में ली जाती है। उसके बाद में यहाँ से हम इसे शेप दे देंगे।
तो Baggy आप अपने हिसाब से चौड़ा या फिर थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। लास्ट में हम नीचे का शेप देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है और जो इसका बचा वाला कपड़ा है यानी यहाँ जो बीच में से हमें कपड़ा मिलेगा वो हम आगे स्लीव्स को लंबा करने के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे इसे हम इस तरीके से रखेंगे और स्लीव्स को हम लंबा कर देंगे, यानी जितनी लंबी आपकी स्लीव्स कम पड़ रही है वो आपको कंप्लीट करना है इसके अंदर। और चौड़ाई भी आप अपने हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा दे सकते हैं। अगर सिर्फ सामने आपको जो है वो सिर्फ स्ट्रिप लगानी है तो आप इसे चौड़ाई रखिए, लेकिन अगर आपको इलास्टिक लगानी है तो थोड़ी सी आगे की चौड़ाई आपको बढ़ा देना है इसके अंदर। उसके बाद में हम इसे बाद में जो है जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे Abaya की कटिंग हमारी हो गई है। अब हम नेक कट करेंगे। तो सबसे पहले हम बैक नेक जो है एक साथ में यहाँ पे कट कर देते हैं। उसके बाद में हम फ्रंट नेक कट करेंगे। उसके लिए हम एक हिस्सा जो है वो अंदर से निकाल देंगे। तो इसे हमने यहाँ से अलग कर दिया है। अब हम जो है फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। फ्रंट नेक भी आप चाहें तो एक साथ में डीप बना सकते हैं या फिर छोटा नेक बना के आगे की तरफ थोड़ा सा कट लगा के आप इसके अंदर बटन भी लगा सकते हैं। तो मैंने और भी जो है वीडियोस में आपको बताया है कि आप जो है Abaya का नेक किस तरीके से बना सकते हैं। अगर आप फ्रंट ओपन बनाना चाहते हो सामने से आप कट कर दीजिए, तो बहुत ईजी है। तो यहाँ पर मैंने इसकी कटिंग कर दी है, इसे मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ। तो ये बैक वाला हिस्सा है। तो यहाँ पे क्योंकि मैं आपको छोटे से फैब्रिक पे बता रही हूँ, बड़े फैब्रिक पे बना के उसके बाद में मैं दोबारा से उसे कट करूँगी तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम चला जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे छोटे से फैब्रिक पे आपको जो है वो सिखाया है। तो आप अपने फैब्रिक पे जो है इस तरीके से बनाइएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने इसकी कटिंग कर दी। स्टिचिंग के लिए हमें क्या करना है, आगे की तरफ से स्लीव्स को ये जॉइंट कर देना है, शोल्डर जॉइंट करेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पे लास्ट में जो है वो गले में पाइपिंग लगाएंगे, साइड की Silai लगाएंगे और फिर नीचे का जो घेरा है वो हम Silai लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए शोल्डर को जॉइंट किया, पहले मैंने यहाँ पे जॉइंट लगा दिया स्लीव्स को जितनी लंबी हमें करनी है, उसके बाद मैंने शोल्डर जॉइंट कर दिया है और नेक मैंने अभी कंप्लीट नहीं किया है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इतना करने के बाद में आप चाहें तो इसके अंदर डायरेक्ट फिटिंग की Silai लगा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, हमने जो आगे जॉइंट लगाया है इसे हम सबसे पहले आगे की तरफ से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। तो हमें यहाँ पे इसे फोल्ड करके पहले Silai लगा देना है। इसी में अगर आपको इलास्टिक करना है तो आप इलास्टिक लगा दें। तो पहले हम इसके ऊपर Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं फोल्ड करके पहले पिन लगा दूँगी। तो बड़े Abaya में भी हमें इसी तरीके से करना है। अगर आपका जो जॉइंट है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है तो आप पहले जॉइंट को उसे जॉइंट करके अपनी जो स्लीव्स की लेंथ है उसे कंप्लीट करिए। उसके बाद में आगे की तरफ से आप चाहे तो लेस लगाएं या फिर अलग से स्ट्रिप लगा के उसके अंदर आप इलास्टिक को लगा दें। इतना करने के बाद में हमें फिटिंग की Silai साइड से लगा देनी है। तो यहाँ पे हम स्लीव्स कंप्लीट करके साइड की Silai लगाएंगे और लास्ट में हम नीचे से फोल्ड करके Silai लगाएंगे। उसके बाद में गले में हमें पाइपिंग लगानी है। तो ये भी जो हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक है उसी में से हम पाइपिंग की कटिंग करेंगे। इस तरीके से क्रॉस में हम कट करेंगे। तो यहाँ पर भी हमें जो है पाइपिंग में जॉइंट लगाना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने पाइपिंग को कट किया है, इसे सीधा करेंगे और इसे हम इस तरीके से कुछ रखेंगे और फिर आपस में इसे जॉइंट करके सीधा कर देंगे। तो यहाँ पे जितनी पाइपिंग की ज़रूरत है उतनी हम लंबाई में इसे जॉइंट करेंगे।
तो पहले मैं आपको जो है Abaya में साइड की Silai लगा के दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे देखिए साइड की Silai लगा दी है और नीचे से भी मैंने फोल्ड कर दिया है। आप चाहें तो पीको भी करा सकते हैं। उसके बाद में जहाँ से हमने यहाँ पे टर्न किया है स्लीव्स के पास, यहाँ पे हमें कट लगाना ज़रूरी है, नहीं तो यहाँ से कपड़ा जो है वो खींच जाता है। इसके बाद में मैं आपको इसे सीधा करके दिखा देती हूँ कि बनने के बाद में Abaya कैसा लगता है। आप बहुत ही जल्दी जो है इस Abaya को रेडी कर सकते हैं, ये बहुत जल्दी बन जाता है Abaya इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने इसकी Silai लगा दी है। स्लीव्स देखिए कुछ इस तरीके से नज़र आएगी। इसके बाद में हमें जो है इसका नेक रेडी करना है। तो जो पाइपिंग हमने कट की है इसे हम डबल फोल्ड करेंगे और फिर शोल्डर की तरफ से हम एक तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे और पूरा गोल घुमाते हुए इस पाइपिंग को हम लगा के कंप्लीट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पाइपिंग लगा दी है, आप देख सकते हैं। अब मैं इस Abaya को, इस डॉल को पहन के बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे नेक देखिए थोड़ा सा बड़ा ही रखा है क्योंकि डॉल के सर में जो है ये आसानी से चला जाए, इसलिए मैंने नेक को थोड़ा सा बड़ा करके Silai लगाई है। तो देखिए इस तरीके से मैं इसे आपको पहना के दिखा रही हूँ। तो आप जो है Abaya को आप अपने हिसाब से मेजर करके रेडी करिए और नेक भी आप अपने हिसाब से ही बनाइए। और यहाँ पे देखिए कमेंट मेरे पास आया था, इसलिए मैंने पहले आपको Abaya बनाना सिखाया। अब मैं इसे कट करके आपको बताऊंगी कि ये जो Baggy abaya हमने रेडी किया है इससे हम सिंपल Abaya किस तरीके से बना सकते हैं। यानी किसी भी टाइप का अगर आपके पास रेडीमेड Abaya है और आपको इसे अपनी फिटिंग के हिसाब से और सिंपल Abaya में कन्वर्ट करना है तो आप किस तरीके से करेंगे। तो सिंपल आपको Abaya को इस तरीके से फोल्ड करके रख देना है। पहले देखिए मैंने जिस तरीके से रखा है इसे हम पहले फोल्ड करेंगे और आप चाहे तो नीचे से देखिए सीधा भी कर सकते हैं। इसके बाद में हमें इसके अंदर जो है मेजरमेंट का हमारा अपने हिसाब से निशान लगा देना है। पहले हम यहाँ पे हमारे शोल्डर का निशान लगाएंगे, तो जितना हमारा शोल्डर है उसे हम नीचे भी करेंगे और उसके बाद में हमें हमारा चेस्ट का जो राउंड रहेगा वो मार्क कर लेना है यहाँ पे। तो हम हमारे Abaya के लूजिंग के हिसाब से मार्किंग करेंगे, कमर का निशान लगा देंगे और यहाँ पे हमें जो है आर्म होल का निशान लगाना है। तो यहाँ पे पहले आपको चेस्ट का निशान लगाना है, उसके बाद में आपको यहाँ पे गोलाई दे देनी है स्लीव्स के लिए। उसके बाद में यहाँ पे कमर का और फिर यहीं से हम शेप देंगे। तो आप नीचे का घेर आपको सेम रखना है तो सेम रखनी है, सीधा रखना है तो सीधा कर सकते हैं। और फिर इतना करने के बाद में आपको इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पे आपको बस ध्यान रखना है कि आपको अपनी कमीज़ की फ़िटिंग के हिसाब से नहीं निशान लगाना है, बल्कि Abaya की फ़िटिंग के हिसाब से निशान लगाना है। और Abaya थोड़ा सा लूज़ ही रखा जाता है क्योंकि हम कपड़े के ऊपर से ही Abaya को पहनते हैं। तो यहाँ पे ये कटिंग हो गया है। अब यहाँ पे हमें जो है स्लीव्स की कटिंग करनी है सही से। तो आपको यहाँ पे स्लीव्स नाप लेना है कि स्लीव्स की लंबाई ज़्यादा तो नहीं है। फिर आर्म होल के हिसाब से यहाँ पे गोलाई के हिसाब से हम इसमें कटिंग कर देंगे। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने यहाँ पे कट कर दिया है। अब स्लीव्स को हमें जो है अच्छी तरह से मेजर कर लेना है इसकी लंबाई। तो यहाँ पे थोड़ी सी मुझे लंबी लग रही है तो मैं इसे थोड़ा सा कम कर दूँगी। तो आप भी जो है स्लीव्स को अपने हिसाब से यहाँ पे एक बार ज़रूर चेक करिए, क्योंकि Baggy abaya की जो स्लीव्स होती है वो काफ़ी चौड़ी होती है पीछे से। तो यहाँ से आपको बराबर शेप दे देना है और फिर इतना करने के बाद में हम जो है इसके अंदर अटैच करेंगे। तो अटैच करने के लिए भी आपको जो है दो तरीके से आप इसे अटैच कर सकते हैं। आप चाहें तो देखिए आपकी स्लीव्स में पहले से Silai लगाई हुई है, आप Abaya में नीचे से Silai लगा के इसे डायरेक्ट गोलाई से लगा दें, या फिर अगर आपको ऐसे नहीं स्लीव्स को लगाना है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, स्लीव्स की Silai को थोड़ा सा आप खोल देंगे। देखिए यहाँ से आपको स्लीव्स की Silai थोड़ी सी खोल देनी है। उसके बाद में इस हिस्से को देखिए हम इस तरीके से पकड़ेंगे और सेंटर को बिल्कुल सेंटर पे रखेंगे और यहाँ पे पहले हम पिन लगा देते हैं और स्लीव्स को हम एक तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से भी आप स्लीव्स को लगा सकते हैं, जो मेथड आपको इजी लगे आप उस तरीके से स्लीव्स को अटैच करिए। तो मैं स्लीव्स को अटैच करने के बाद आपको बताती हूँ। तो स्लीव्स को देखिए मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया है। तो हम क्योंकि अब इसके अंदर ऑल्टर कर रहे हैं तो ऑल्टर करने में आपको मालूम है कम ज़्यादा कपड़ा हो जाता है, तो इसलिए ये जो एक्स्ट्रा यहाँ पे आपको कपड़ा दिखाई दे रहा है वो हम कटिंग करेंगे। घेरे में भी थोड़ा सा निकला है, इसे भी हम बराबर करेंगे और फिर यहाँ फिटिंग की Silai हमें दे देनी है। तो मैंने एक तरफ देखिए यहाँ पे Silai लगा दी है, तो मैंने पूरी कंप्लीट कर दी Silai लगाने के बाद में। तो अगर आपको देखिए सिंपल Abaya बनाना है तो इस तरीके से आप अपने Baggy abaya को बना सकते हैं और Baggy abaya में आप जो है घेरा कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। Baggy abaya देखिए यहाँ से भी रहता है, नीचे से भी रहता है, यानी शेप आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं जब आपको Baggy abaya बनाना है। और अगर आपको सिंपल करना है तो उसकी कटिंग स्टिचिंग मैंने सिखा दी है और नेक भी जो है आप अपने हिसाब से फ्रंट ओपन भी कर सकते हैं, वो भी मैं आगे इंशाल्लाह video में आपको बताऊंगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपके जितने भी सवाल रहेंगे वो आपको उसका जवाब मिल गया होगा आज की video में। और आज की video इंशाल्लाह आपको पसंद आई होगी। video अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई video में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।